Hi guys, welcome to my YouTube channel Venus CricPedia. कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो बिग बैश की हमारी ये चौथी या पांचवी टीम है जिसका आज हम प्रीव्यू करने जा रहे हैं। नाम है इसका Melbourne Renegades. ये टीम काफ़ी फुद्दू फिसड्डी साबित हुई है अभी तक इस टूर्नामेंट में। मेरे ख्याल से 2019 में कप जीतने के बाद से ये हर साल फिसड्डी रही है। 20 में फिसड्डी रही थी, मुझे ध्यान है, 21 में भी रही थी और 22-23 में भी। ये टीम हर बार फिसड्डी साबित हो रही है। मुझे ध्यान नहीं आ रहा कि ये टीम लास्ट चार साल में टॉप चार में क्वालिफाई की भी है। आ, पिछली बार तो इनका स्क्वाड भी काफ़ी अच्छा था, लेकिन साइनिंग कुछ ऐसी की कि मुजीब चला गया, अकील हुसैन चला गया सात मैच के बाद, तो वो दिक्कत रहा। यही बिग बैश की दिक्कत है कि आपको पता नहीं होता कौन से खिलाड़ी कितने मैच के लिए खेलेंगे। इसीलिए आप देखते होंगे जो पर्थ के प्लेयर हैं या सिडनी सिक्सर्स के प्लेयर हैं, या वो टीम क्यों क्वालिफाई करती है, क्योंकि वो अपने लोकल प्लेयर्स के पे डिपेंड ज़्यादा रहती हैं, बाहर के प्लेयर्स पे कम रहती हैं। बहरहाल बात करेंगे आज कि हमें इस टीम से इस बार क्या उम्मीद है, क्या ये टीम क्वालिफाई कर पाएगी। चलिए देखते हैं। स्क्वाड देख लो, इन्होंने जो इस बार Joe Clarke को लिया है, जो लास्ट ईयर मेरे ख्याल से मेलबर्न स्टार्स में खेलते थे, वो इस बार रेनेगेड्स में आ गए हैं। डीकॉक की साइनिंग की, जो काफ़ी अच्छी साइनिंग की है, इससे मुझे लगता नहीं है कि डीकॉक को इनको साइन करना चाहिए था। आप बोलोगे भाई ऐसा क्यों बोल रहे हो? ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ कि बेटर होता ये कोई मिडिल ऑर्डर का प्लेयर साइन अप करते, डीकॉक से बेटर होता ये क्लासन को साइन करते, अगर अफ्रीका से आपको प्लेयर लेना था तो। इसके अलावा भी आपको काफ़ी ऑप्शन मिल जाएंगे अगर आप देखने जाओगे तो। आप बांग्लादेश का कोई प्लेयर ले सकते हो जो मिडिल ऑर्डर में खेलता हो, आप श्रीलंका से ले सकते हो, क्योंकि आपके पास पहले से ही Shaun Marsh एक ओपनर है, फिंच एक ओपनर है, मेडिनसन एक ओपनर है, फ्रेजर मैकगर्क एक ओपनर है, MacKenzie Harvey एक ओपनर है। तो भाई आप डीकॉक क्यों लोगे, आप Joe Clarke को क्यों लोगे? अब भसड़ पड़ रही है इनकी। देखो वैसे खिलाड़ी अच्छे हैं, चाहे वो Shaun Marsh हो बहुत अच्छा प्लेयर है, फिंच हो डोमेस्टिक लेवल पे अच्छा प्लेयर है, मेडिनसन हो डोमेस्टिक लेवल पे बहुत अच्छा प्लेयर है, बट भाई आपने कर क्या रखा है ये भसड़, ऊपर के पाँच के पाँच ओपनर हैं और दो ओपनर आपके बाहर बैठे हैं अभी भी। सो स्क्वाड जो इन्होंने बनाया है ये मेरे को समझ में नहीं आया किसी भी एंगल से। बाकी खिलाड़ी अगर आप देखते हो तो जो टॉप चार हैं स्पेशली वो, बल्कि जो मैं कहूँगा अगर आप क्लार्क को हटा दो तो जो डी कॉक है, मार्श है, फिंच है, तीनों फुल क्वालिटी वाइज बहुत अच्छे प्लेयर हैं। और Joe Clarke भी या मेडिनसन भी डोमेस्टिक में अच्छा है। मेडिनसन नंबर पाँच पे आएगा तो चलने वाला ये है नहीं, भूल जाओ। नंबर छः पे आएगा Jon Wells, जो कि एक बहुत ही कंसिस्टेंट प्लेयर रहा है। आपको याद होगा पहले ही एडिलेड के लिए खेला करता था और इसने काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दी है, बहुत ही कंसिस्टेंट रहा है, बिजी रहता है, बहुत अच्छी कदकाठी इसकी है नहीं, लेकिन फिर भी काफ़ी ठीक ठाक बैटिंग कर लेता है।
सात पे आपको मिलेगा Will Sutherland, जो कि एक अच्छा ऑलराउंडर है, बॉलिंग बैटिंग दोनों करता है। आठ पे आपको मिलेगा Tom Rogers. Tom Rogers नई और पुरानी दोनों गेंद से अच्छी बॉलिंग करता है और ये कुछ हिट मारने की भी क्षमता रखता है, ऐसा नो सीखिया नहीं है। सेम आपको मिलेगा Kane Richardson के साथ, ये बॉलिंग अच्छी करता है, आप जानते हो उसको, लेकिन बैटिंग भी ये ठीक ठीक करता है, सपोर्टिव रोल कर देगा मतलब अदा। उसके बाद आपको मिलेगा Mujeeb Ur Rahman और Adam Zampa. ये जो जोड़ी है ये बहुत तंग करेगी सामने वाली टीमों को। तो बॉलिंग वाइज अगर मैं देखूँ तो बहुत अच्छी टीम है। अभी इस बॉलिंग में सिडल और Nathan Lyon को मैंने बाहर रखा है। आप ये इमेजिन करो कि कितनी अच्छी बॉलिंग डेप्थ है। इन्होंने क्या भसड़ मचाई है, सारा पैसा बॉलिंग पे खर्च कर दिया। आपने जैम्पा ले लिया, अब आपके पास लियोन था, आपने जैम्पा नहीं लेना चाहिए था। मतलब पैसे बचाते यार, कोई और अच्छी साइनिंग करते, बैटिंग बैटिंग को इम्प्रूव करते अपने आप। एनीवेज, तो ये इनका स्क्वाड है। मोटा मोटी बॉलिंग हैवी स्क्वाड मेरे को इनका दिखता है, बैटिंग में थोड़ा सा इश्यूज हैं। बात करेंगे शॉर्ट एनालिसिस में तो मैंने पहले बताया बहुत सारे ओपनर हैं और बैटिंग डेप्थ नहीं है। अगर आप देखोगे तो नंबर छः के बाद आपको ना सदरलैंड पे भरोसा है, ना रोजर्स पे भरोसा है, ना रिचर्डसन पे। यानी कि ये लोग सपोर्टिव रोल अदा कर सकते हैं, बट जो बैटिंग डेप्थ सिक्सर्स में मिलती है या अन्य टीमों में मिलती है वो इनके पास वैसी नहीं है। जबकि आपने इतने सारे ओपनर खिलाए हैं। बॉलिंग लाइनअप इनकी खतरनाक है भाई साहब। अगर आपको पांच बॉलर जो अप फ्रंट में आपके मिलते हैं, उनमें जैम्पा है, रहमान है, यानी कि मुजीब है, रिचर्डसन है, रोजर्स है और सदरलैंड भी बॉलिंग कर लेता है, तो आपकी अच्छी बॉलिंग आपकी बन जाती है। बात करूँ मैं इसकी प्रेडिक्शन की तो देखो मेरे हिसाब से जैसी ये टीम का कॉम्बिनेशन है अभी तक, हो सकता है आगे चल के ये कोई साइनिंग कर ले, तो ये टीम ना स्ट्रगल करेगी। जब भी ये टीम 165 प्लस टोटल चेज करने वाली होगी, ये टीम स्ट्रगल करेगी। बट ये एक अच्छी डिफेंडिंग साइड है ऑन पेपर, अगर अगर इन्होंने राइट इलेवन खिलाई तो। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ, बिग बैश के जो कप्तान होते हैं दिमाग से थोड़े से पैदल होते हैं, ठीक है, पता नहीं कौन सी वाली चप्पल पहन के चलते हैं, वो दिमाग से पैदल होते हैं भैया, कहीं को भी कुछ भी काम करते हैं। कोलैप्स प्रोन टीम मेरे को लगती है, तो उस चीज़ से हमेशा ध्यान रखना। कभी भी आपको लगे यार यार ये चेज़ कर रही है, जीती पड़ी है, छोड़ दो, क्या बुक बनानी, नहीं भाई, बुक बना के चलना आप, काम आएगा आपको, क्योंकि ये टीम कहीं भी कभी भी कहीं से भी कोलैप्स कर सकती है, ऐसा लग रहा है इसको देख के।
सिर्फ बॉलिंग ऐसी है जो इनको हेल्प कर सकती है क्वालिफाई करने के लिए सेमीज़ में। कई बार क्या होता है ना, किसी किसी टीम की बॉलिंग इतनी ज़बरदस्त होती है कि फिर बैटिंग को बहुत हाई स्कोर चेज़ करने नहीं पड़ रहे, तो उस केस में क्या होता है कि वो टीम अच्छी लगने लगती है। ये टीम अच्छी है नहीं बेसिकली, और बॉलिंग ऐसी है इसकी कि ये लोग ना किसी भी टीम को वन किसी भी टीम को 160 से नीचे रोक सकते हैं, ऐसी बॉलिंग इनकी है। तो इस वीडियो में इतना ही गाइस। ये मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक है, लिंक को मैं डिस्क्रिप्शन में पोस्ट कर दूंगा। आपसे रिक्वेस्ट है लिंक के थ्रू ज्वाइन हुई। अगर लिंक के थ्रू आप जो नहीं हो पा रहे हैं तो आप मुझे मेरे यूज़र नेम पे मैसेज करें एट आस्क वीनस, मैं आपको अपना लिंक शेयर करके ज्वाइन करा लूँगा। चलिए, good bye and good luck.